Ashmari पर बात की हुई है। सुश्रुत आचार्य का इसमें मत दिया हुआ है और देखते हैं क्या क्या पॉइंट इसमें है। तो सबसे पहले सुश्रुत आचार्य ने Ashmari के कितने भेद बताए हैं। तो आचार्य सुश्रुत ने Ashmari के चार भेद या चार प्रकार की Ashmari बताई हैं, ठीक है। और वो कौन कौन सी आया करती हैं, तो उसमें आता है हमारा वातज, पित्तज, कफज और शुक्रज, ठीक है, या शुक्रजन्य Ashmari, शुक्र Ashmari, ये हमारी टोटल चार बता रखी है। अब देखते हैं इसके क्या क्या लक्षण हुआ करते हैं इन भेदों के, तो वो यहाँ पर आचार्य ने बता रखा है। सबसे पहले बात हो रही है किसकी, कफज Ashmari की। तो कफज Ashmari के लिए क्या बता रखा है कि कुक्कुट अंड प्रतिकाशम और मधुक पुष्प वर्णा, ठीक है, कि इसकी जो आकृति होती है वो कैसी होती है, कुक्कुट अंड प्रतिकाशम, यानी जो हमारा कुक्कुट होता है, मुर्गा मुर्गी होती है, उसके अंडे के समान ये आभा वाली हुआ करती है, उसके समान दिखने वाली होती है। और मधुप पुष्प, ठीक है, महुआ जो होता है हमारा, महुए के पुष्प के समान इसका वर्ण हुआ करता है, यानी बेसिकली इसकी जो बता रखा है थोड़ा सा वो श्वेत वर्णी तरीके से इसको हम समझ सकते हैं, ठीक है। और इसके माधव निदान, माधव निदान के आप अकॉर्डिंग देखें तो माधव निदान में क्या बोला गया है कि भाई ये मधुवर्णी हुआ करती है और सीतावर्णी होती है, सीता मतलब मिश्री, है ना। तो इस तरीके से करके माधव निदान का इसमें मत आ जाया करता है, ठीक है। वाग्भटाचार्य ने भी सेम माधवाचार्य वाला ही मत मान रखा है। माधवाचार्य वाला ही मत किसने माना है, वाग्भटाचार्य ने मान रखा है, यानी मधुवर्णी या फिर सीतावर्णी, ठीक है। मधुवर्णी को थोड़ा हम ध्यान रखें क्योंकि मधुवर्णी आचार्य वाग्भट माधव ने बता रखा है कफज में, ठीक है, जबकि आचार्य सुश्रुत मधुवर्णी जो है वो मानते हैं पित्तज वाले को, ठीक है। तो ये पॉइंट हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्लैशिंग पॉइंट है। बाकी कफज Ashmari में और लक्षणों की बात करें तो एक लक्षण होता है कि भिद्यते दाल्यते भिद्यते निस्तुद्यते च एव बस्ती गुरु शीत शीतश्च, ऐसे करके बता रखा है उसमें। तो उसमें विभिन्न प्रकार की वेदनाएँ जो बता रखी हैं उसको यहाँ पर बता रखा है कि भाई दाल्यते भिद्यते निस्तुद्यते, इस तरीके से करके कफज Ashmari के लिए आया करता है। वहीं पर फिर नेक्स्ट बात करते हैं हम किसकी, पित्तज Ashmari के बारे में। तो पित्तज Ashmari में क्या बता रखा है कि ये जो होती है भल्लातक अस्थि प्रतिमा होती है, ठीक है, भल्लातक की गुठली के समान। तो कोरिलेट करने के लिए आप याद रख सकते हो भल्लातक जो होता है वो उष्ण होता है, है ना, तो पित्त पित्त जो है वो भी उष्ण हुआ करता है, तो इस तरीके से करके इसको आप याद कर सकते हो, ठीक है। बाकी मधुवर्णी जो है ये क्लैशिंग पॉइंट है, मधुवर्णी आचार्य सुश्रुत ने बता रखा है पित्तज Ashmari में, जबकि वाग्भट और माधव निदान ने बता रखा है वातज Ashmari, सॉरी कफज Ashmari में।
ठीक है, बाकी माधव निदान इसमें भी भल्लातक अस्थि संस्थान माना करते हैं। ठीक है, और इसके अलग से देखें जो है तो पिता भाषा कृष्णा ऐसे करके बता रखा है, और इसमें भी दूष्यते चूष्यते दह्यते पच्यते इस प्रकार से लक्षण इसमें भी बता रखे हैं। जब हम सुश्रुत संहिता निदान स्थान का अध्याय तीन उसमें जब हम पढ़ते हैं Ashmari के बारे में, Ashmari निदान के बारे में, तो वहाँ पर इसके लक्षण बता रखे हैं। नेक्स्ट देखें वातज वाले के बारे में। वातज में क्या बता रखा है, कदम्ब पुष्पवत कंटक चिता। ठीक है, ये बता रखा है किसके लिए, वातज वाले के लिए, कि वातज वाली कैसी होती है, कदम्ब पुष्प के समान, की कदम्ब के पुष्प के समान हुआ करती है। ठीक है, कदम का जो पुष्प होता है आपने देखा होगा, है ना, काफ़ी बड़ा एक बॉल शेप का हुआ आता है और थोड़ा सा शार्प शार्प हुआ करता है ना, उस पर मतलब जो फ्लावरिंग होती है वो कॉर्नर्स निकले हुए होते हैं। तो इस तरीके से करके तो यहाँ पर कदम के फूल के समान और कंटक चिता यानी कांटों से युक्त, शार्प उसमें कंटक होंगे, उसमें साइड में नुकीले शार्प एंड्स होंगे उसके, तो ऐसा करके बता रखा है। बाकी माधव निदान का भी यही मत है कि भाई कंटकवत ये हुआ करता है। और इसमें भी अलग से पॉइंट बता रखे हैं ना, इसके लक्षण जब बताते हैं तो उन्होंने बोल रखा है पीड्य मानव दंतान खादती नाभि, कि भाई दांतों को चबाने वाली है ना, तीव्र वेदना हुआ करती है ऐसे करके, और वो नाभि पीड़यति, नाभि का पीड़न करता है, और पायु स्पृशति विदधते विधति, ऐसे करके भी इसमें थोड़ा बहुत लक्षण बता रखे हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको इसमें ध्यान रखे हैं। इसमें यहाँ पर हमारा सुश्रुत शुक्र Ashmari के बारे में नहीं बता रखा, तो शुक्र Ashmari का एक लक्षण बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, उसमें आता है पीड़ित मात्रे च तस्मिन एव प्रदेशे प्रविलयनम आपद्यते, है ना, कि केवल उसको बोल रखा है कि मेंढ को जब उसका पीड़न करने मात्र से ही ना जो ये शुक्र Ashmari होती है ये विलयन होकर मतलब वहीं पर विलीन हो जाती है उसको दबाने से, है ना, और ऐसा करने से। तो वो थोड़ा सा इसमें बता रखा है। रेस्ट ऑफ it जो हमें मेन ध्यान रखना है जिसमें से क्वेश्चनिंग बनती है वो यही वाला पोर्शन था।